नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका YouTube channel competition boss पर और मैं हूं Nitesh. दोस्तों, काफी सारे कमेंट्स में ये सामने चीज आ रही थी कि सर UPTET के प्रमाण पत्र कब मिलेंगे। तो यहाँ इस वीडियो में मैं यही बता रहा हूं आपको कि इसके प्रमाण पत्र कब मिलेंगे। साथ साथ ये जानकारी भी आपको होना जरूरी है कि जब आप प्रमाण पत्र लेने जाएं तो कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपके पास होना जरूरी है, क्योंकि ये डॉक्यूमेंट अगर नहीं होंगे तो आपको प्रमाण पत्र नहीं मिलेंगे। तो यहाँ आपको थोड़ी सी जो है प्रॉब्लम आ सकती है या आपको घर के दोबारा लगाने पड़ सकते हैं चक्कर। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखें और उस डॉक्यूमेंट के बारे में भी जान लें जो आपको प्रमाण पत्र लेने के लिए जाने पर जरूरी आपके साथ होने चाहिए। अब इसकी डेट्स के बारे में सबसे पहले बात करें तो UPTET हुए काफी टाइम हो चुका, लेकिन इसके सर्टिफिकेट जो है वो अभी तक नहीं आए हैं। इसलिए क्यूरियोसिटी बनी हुई है कि सब इसके सर्टिफिकेट्स कब मिलेंगे, क्योंकि उनहत्तर हजार टीचर्स भर्ती की जो एग्जाम थी, जो डिटेल्स था, जो कार्यक्रम था, वो करीब करीब कंप्लीट हो चुका है। मामला कोर्ट में, तो ऐसे में कभी भी जो है भर्ती की स्थिति आ सकती है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन की स्थिति आ सकती है। और ये महत्वपूर्ण सर्टिफिकेट है टेट का, ये आपके हाथ में होना जरूरी है, क्योंकि इसके बिना आपको नियुक्ति नहीं मिलेगी। और ये डॉक्यूमेंट जब लेने जाएंगे तो ये भी आपको तब मिलेगा जब आपके पास नौ सर्टिफिकेट हाथ में होंगे, तब आपको ये एक सर्टिफिकेट मिलेगा। तो सबसे पहले देख लेते हैं ये कब से मिलने आपको लगेगा। तो जून, यानी फिलहाल मई चल रहा है और जून के मिड वीक यानी कि दूसरे सप्ताह से मिलने की पूरी पूरी संभावना है इसकी। जो ऑफिस टाइम है आप ग्यारह से तीन चार बजे के बीच आप चले जाएं तो ये सबसे मुफीद टाइम होता है, यहां आपको जो है सर्टिफिकेट मिल जाएंगे। इसके सेंटर्स की सूची भी जारी कर दी जाएगी। फिलहाल ये आप ध्यान रखें कि अब अगले महीने में बीच यानी कि पंद्रह दिन बाद, यानी कि इसके सेकंड पखवाड़े में, है ना, जून के सेकंड पखवाड़े में आपको ये सर्टिफिकेट मिलने लग जाएंगे। लेकिन ये मिलेंगे तब जब आपको ये नौ सर्टिफिकेट आपके पास होंगे, जब आप वहां इनको दिखाएंगे तो आपको ये मिलेगा। इसमें कौन से ओरिजिनल चाहिए और कौन से आपको चाहिए फोटोकॉपी, ये भी एक बार आप ध्यान रखें। तो सबसे पहले तो आप देखिए हाई स्कूल आपका, ठीक है ना, दूसरा इंटरमीडिएट और तीसरा आपका स्नातक। तीन चीजें ये हैं, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और स्नातक। यहां आपका अंक पत्र और प्रमाण पत्र होना आपके साथ जरूरी है। इसकी फोटो प्रति आप ले जाएं, लेकिन मैं सजेस्ट करूंगा कि ये सारे डॉक्यूमेंट के आप एक फाइल बना ले, ओरिजिनल की भी और फोटोकॉपी की भी। जैसे वो मांगे उसको आप दे दें और वो जांच करना चाहे उसकी जांच कर ले। तो तीन डॉक्यूमेंट आपके कौन कौन से हो गए, हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और स्नातक। इसके आपके अंक पत्र और प्रमाण पत्र की फोटो प्रति आपको साथ ले जाना बहुत ही जरूरी है। अब बात कर लेते हैं बीएड और बीटीसी की। जिन्होंने बीएड किया है, बीटीसी किया है, तो उसके अंक पत्र और प्रमाण पत्र की भी फोटोकॉपी आपको ले जाना जरूरी है। तो आपके डॉक्यूमेंट हो गए यहां चार। अब आपके आईडी प्रूफ की बात करते हैं तो आईडी प्रूफ होना चाहिए। आईडी प्रूफ में क्या, एक तो आपका एड्रेस का वेरिफिकेशन उसमें होना चाहिए, ठीक है ना। दूसरी बात, वहां आपका फोटो लगा हुआ होना चाहिए। तो ये दो चीज जरूरी होती है आईडी प्रूफ में। तो आपका सबसे बेटर है आपका आधार कार्ड, आपका वोटर आईडी, ये दो हैं तो बहुत ही अच्छा है। आप इनका मूल भी साथ रखें और इसकी फोटोकॉपी भी साथ रखें, ये आपको जो है वहां जरूरत होगी इसकी। अब इसके अलावा आपके दो फोटो, आपको चाहिए। तो आप फोटो भी अपना पासपोर्ट साइज बिल्कुल नवीनतम आकार का वो अपने साथ रखें। फिर इसके बाद आपने जो डीएलएड किया हुआ है तो उसका मूल प्रवेश पत्र और टेट का मूल प्रवेश पत्र, जो आपको परमिशन लेटर जारी हुए थे डीएलएड वाले और टेट वाले, वो दोनों आपको ओरिजिनल चाहिए। तो ओरिजिनल ले जाना, फोटो कॉपी भी ले जाना, ताकि अगर वो जमा करने की बात कहे तो आप उसको फोटो कॉपी जमा करा सकें और देखने की बात कहे तो आप उसको दिखा दें। फिर आपने जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म था आपका, ठीक है ना, कौन सा, UPTET वाला जो रजिस्ट्रेशन फॉर्म था वो भी आपको जो है डाउनलोड करके ले जाना चाहिए, तो वो भी आपको वहां जरूरत पड़ सकती है। तो ये नौ डॉक्यूमेंट एक बार फिर मैं आपको यहां बता देता हूं भाई। आपका हाई स्कूल, आपका इंटरमीडिएट स्कूल, आपका स्नातक, बीएड और बीटीसी, है ना, ये इनके आपको फोटो प्रतियां ले जानी है मूल अंक प्रमाण पत्र की। इसके अलावा आपका आईडी प्रूफ आपको चाहिएगा, दो फोटो आपको चाहिएंगे, डीएलएड जो है उसका आपका मूल प्रवेश पत्र, टेट का आपका मूल प्रवेश पत्र और अब आपका बचा रजिस्ट्रेशन फॉर्म, ये भी आप साथ ले जाएं। इस प्रकार नौ डॉक्यूमेंट आपको वहां ले जाने जरूरी होंगे, तब आपको मिलेगा आपका UPTET का सर्टिफिकेट। और ये कैसे डाउनलोड किया जाए, क्या किया जाए, ये भी मैं आपको अलग से वीडियो बना दूंगा, तो आपको बड़ी आसानी से जो है आगे की प्रोसेस है वो करने में दिक्कत नहीं होगी। दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट में बताएं। अगर वीडियो पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। इस तरह के यूजफुल वीडियोस मैं आपके लिए लाता ही रहता हूं। चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं आप तो इसे सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबा देंगे आप तो आपको मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन भी लगातार मिलते रहेंगे। ऐसे ही किसी यूजफुल वीडियो में मैं आपको फिर मिलता हूं, तब तक के लिए नमस्कार।